सुखदाई है तिरना तरवन्दन शुबहोशा शंकर सुवन की सुरी सुत को शीष जुकाते हैं निशुदिन शीष जुकाते हैं राम भक्त श्री हलोमान की कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं शंकर सुवन की सुरे सुत को शीष जुकाते हैं निश्दिन शीष जुकाते हैं रामभक्त श्री हरुमान की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सुखदाई है तिरना, करवंदर सुब होशाँ सुख़ाई है किरना तर्वंदर शुबोशाद एक रोज ब्रह्मादी महचे शिव के कलाश पे ध्यान मगन शिव शंभू थे भक्तिया काश पे करो उपाए तशकन्ध के खुल संगार का शिव भोले ने किया था वादा खुद अवतार का हे विश्णुजी तुम भी तो हरी अवतार लो धर्म स्थापित करने को कंधे पे भार लो अपना अंश में दे दूबो भूबे आपको रामदास बन मेटेगा दानव संतात को प्रफुल होकर सभी देवता लोट के आते हैं हम कथा सुनाते हैं रामभक्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं सुख दाई है तिरना तरिवंदन सुब होशाव केसरी पतनी अजनी गई थी मतंग रिशी के पास पुत्र बिन में दुखी रिशी जी पूरण कर दो आस आकाश गंगा तीर्थ में तुम जाकर करो स्नान बारे वर्ष तक तप करने से हो जाए संतान वायु देव ने भी दे दीना पुत्र का भरदान ठीक समय पर पुत्र जन्मा नाम रखा हनुमान शिव शंकर के अंश हनुमत भीरों के भीवीर पवन पुत्र हनुमान कहलाएगा नर रूप शरीर देख देख के सुत को मात पिता हर शाते हैं पावन कथा सुनाते हैं रामभक्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं सुखदाई है तिरना करवंदर सुब हो शाओ सुखदाई है तिरना करवंदर सुब हो शाओ चन्द्रमा की भाती बालक पढ़ने लगा दिन दिन पल बुधी और तेज अनूपम बजर जैसातन एक रोज जब सोकर जागा माती बाहर कही भूख लगी तो देखा घर में कोई आहार नहीं सुर्य विप को फल समझा लगा लिया अनुमान फल खाने को उडे गगन में अंजने सुत हनुमान गिरे गगन से पड़े गिरी पर बालक थे नागान हनु टूटी तो हनुमत बन गए जाने जगत महा अपने सब वरदान देवता दे कर जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं रामभक्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं सुख दाई है तिरना धर्वंदर शुब होशाँ दशरत के घर पहुचे शंकर बन घर मदारी पानर हनुमत संग निये थे माया थी न्यारी बजा बजा के डमरोशिव ने खेल दिखाया था राम लठन संड सब भाईयों को खूब हसाया था रामजी बोले अब तुम पपा सरोवर ने मिलना सुख रिव के संग रहकर वहाँ पे मित्रता करना प्रभू राम जब कैकई ने वन में भिजवाई सीता हरण की आरावण ने रगुवर घबराए पंपा सरोवर में हनुमत से राम मिल पाते है पावन कथा सुनाते है रामभक्त श्री हनुमान की गाथा गाते है हम कथा सुनाते है सुख दाई है तिरा नाम करवंदर सुग होशा सुख दाई है तिरा नाम करवंदर सुग होशा प्रभु राम ने हनुमान को सीने लगाया था दशानन ने हर निजान की भेद बताया था बालीवद के बाद सुग्रीव गए फर्ज को भूल हनुमान ने याद दिलाया छोड़ो नहीं उसूल सीता खोज में बानरकल को फिर बुलवाया था हनुमान को सुग्रीव ने यूँ फरमाया था महा कपी कोई तुम साना बड़ी कती तुम्हारी है जनक नंदनी को तुम खोजो इच्छा हमारी है अंगद जामवान संग हनुमत खोज में जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं रामभक्त श्री हलुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं सुखदाई है तिरना करवंदर शुब हो शौँ सुखदाई है तिरना करवंदर शुब हो शौँ रघुवर ने एक कई अंगोठी संग मिन जाओ तुम समय गवाएं बिन सीता का पता लगाओ तुम ग्रेधर राज संपाती ने सब भेद बताया है अशोक वाटिका में सीता को लाके छुपाया है सब किसलाँ पर हनुमान जी सागर पार गए अपनी देह का अंजनी नंदन कर विस्तार गए लंकनी को पुका जमाया लंका में घूमे हनुमान जी लंका में उत्पात मचाते हैं पावन कथा सुनाते हैं राम भक्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं सुखताई है तिरा नाम करवंदर सुग होशाँ सुखताई है तिरा नाम करवंदर सुग होशाँ लंक पते सुत्थ अक्षे के संग असुरोपो मारा प्रम अस्त्र में बंद के गए तो रावन लनकारा मा सीता का हरण किया है उनको लोटा दो श्वीराम से मा पी मांगो सर को जुखा दो हनुमान की पूछ में जब वहां आग लगा डाली उचल उचल कर हनुमान ने लंका जना डाली चूड़ा मनीले मा सीता से आये प्रभू के पास लंका की हर बात बताई सेवा में है दास भक्त विभीशन की बाते हनुमान बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं राम भक्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं सुख दाई है तिरना, तरिवंदर सुग होशाव प्रभु राम और लंका पती में युद्ध हुआ भारी लखन लान को शक्ति लगी जो मेध नाद मारी वैध शुशेण ने कहा हनुवन पूटी लाए थे पूटी सेवन करते ही लक्षमन उठ पाए थे गशानन का प्रभु राम ने वन्ष मिटाया था मासीता को लंका से सकुशल छुडाया था विभी शण को नंका देनी ताज पहनाया था रोम रोम में राम है जिसके मंद मुसकाया था हनुमान को सीने से प्रभु राम लगाते है पावन कथा सुनाते है राम भक्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं सुखदाई है तिर नाम करवंदर शुग हो शाओ सुखदाई है तिर नाम करवंदर शुग हो शाओ सुखदाई है तिर नाम करवंदर शुग हो शुग हो शुग हो शुग हो शुग हो शुग हो नगरवासियों ने नगरी में दीप जनाए थे सब वीरों को बिठा सभा में घूब दिये उपहार मा सिता ने हनुमान को दिया कंठ का हार तोड़ तोड़ कर मोती देखे इन में न सिया राम जिन में सिता राम नहीं वो मोती है किसका देख माजरा बोले विभीशन ये क्या है बंदर बोले हनुमन सिया राम मेरे हिरदे के अंदर भरी सभा में अपना सीना फ़ाड दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं राम भक्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं सुखदाई है तिरना करवंदर शुब हो शौँ मा अजनी से मिले हनुमत शीष जुकाया है माता बोली हनुमत मेरा तो दूध लजाया है हनुमान के होते युद क्यों लड़ने गए श्री राम तूने क्यों ना कर डाला था प्रभू राम का काम लक्षमन सोचे अपने दूध पे अंजनी को है गुमान ताड गई थी लखन के मन की माता बढ़ी महा धार दूध की छोड़ी माने हो गया परवत चूर ऐसा दूध पिलाया सुत को शक्ती है भरकूर प्रभू की निला प्रभू करे मा को समझाते है पावन कथा सुनाते है राम भक्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते है सुख दाई है तिरना करिवन्दन सुब हो शाओ सुख दाई है तिरना करिवन्दन शुब हो शाओ एक दिन अंजनी नंदन को बड़ी भूख सता रही थी माता सी तनहा के कुछ सिंदूर लगा रही थी माता ये क्या लगा रही हो बोल उठे हनुमान सिंदूर लगाने से रगुवर का होगा रे कल्यान हनुवन भागे वापिस आए हसी देख मैया कन पे क्यों सिंदूर मला है बोलो रे भैया ज्यादा सिंदूर लगाने से हो ज्यादा ही कल्याण सीता मा की आँखे भर गई वहरे वह हनुमान हनुमान को इसी लिए सिंदूर चढ़ाते है पावन कथा सुनाते है रामभत श्री हनुमान की गाथा गाते है हम कथा सुनाते है सुख दाई है तिरा नाम करवंदर शुब होशाँ राम का सेवक या सीता का चर्चा छिड़ी हुई हनुमान है मेरा सेवक सीता अड़ी हुई राम जी बोले हनुमान तो सेवक मेरा है चलो परिक्षा नेले किस से स्नेह घनेरा है ना सीता का सेवक हूँ मैं ना श्री राम का सिया राम का सेवक हूँ सचे सुख धाम का एक हाथ से पंखा लाया एक से पानी एक समय में दोनों की ही बात थी मानी सेवक प्रेम से सीता राम को मगन बनाते है पावन कथा सुनाते है राम भक्त श्री हनुमान की गाथा गाते है हम कथा सुनाते है सुख दाई है तिरना तरिवन्दन सुब हो शाँ सुख दाई है तिरना तरिवन्दन सुब हो शाँ रगुवर सेवा हनुमान तो कर ही जाता था ऐसा मुका और किसी को मिल नहीं पाता था तीनों भाईयों और सीता ने कार्य बाट दिये हनुमान को काम दियाना न्यारे छाट दिये चुटकी बजा तू अगर प्रभू को जमाई आएगी इतनी सेवा सी ही आतमा त्रिप्त हो जाएगी एक तरफ को बैठ हनुमत चुटकी बजाते थे चुटकी कारण राम चंद्र जी सो नहीं पाते थे सारे सेवा काम दास को सो पे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं राम भफ्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं सुखदाई है तिरना तरिवंदर सुब हो शाव राम दूत के तुल्ले बनना और किसी में हैं परवत हाथ उठाए ना ऐसा जोर किसी में हैं एक हाथ में गदा एक में बजती खड़ता ली राम भजन में मस्त रहे मिर बजरंग बलशाली जैसा चाहे रूप बनाए हनुमत पवन कुमार संकट मोचन मंगल करता हरते कल है विकार कमल सिंग मेरे गुरो करण सिंग बजरंगी के दास हनुमान की शरण रहे हम छैर तुबारा मास संकट मोचन और नहीं कोई देव कहलाते है पावन कथा सुनाते है रामभक्त श्री हनुमान की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते है सुखदाई है तिर नाम तरिवन्दन सुब होशाँ सुखदाई है तिर नाम तरिवन्दन शुब होशाँ